हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं instantaneous velocity and instantaneous acceleration. तो ये तुम्हारा मोशन इन स्ट्रेट लाइन का कंटिन्यूशन हो जाएगा, लेक्चर नंबर टेन। तो इससे पहले देखो motion in a straight line का जो भी टॉपिक था, मतलब सारा कवर अप हो चुका है। लास्ट वीडियो में मैंने रिलेटिव वेलोसिटी के बारे में बात की थी, है ना। तो रिलेटिव वेलोसिटी का कुछ न्यूमेरिकल्स मैंने करवाए थे, कुछ तुम्हें होमवर्क दिए थे, जो ग्राफिकली उसका जो भी सिचुएशंस होगा उन सिचुएशंस के ऊपर कुछ ग्राफ्स मैंने ड्रॉ किया था, ठीक है, रिलेटिव वेलोसिटी के ऊपर। तो ये जो टॉपिक है ये मैंने इसलिए रखा था, मैंने बार बार कहा कि यहाँ पे थोड़ा मैथमेटिक्स मैथमेटिकल टूल्स जो है वो हमें जानना है, जो कि डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन होता है, ठीक है। वैसे इसके लिए हमें सिर्फ डिफरेंशिएशन चाहिए, इन टर्म्स के लिए मुझे डिफरेंशिएशन चाहिए, इंटीग्रेशन तो <clears throat> वो इक्वेशंस ऑफ मोशन जो होगा वो प्रूफ करने के लिए चाहिए होगा, एक बात। और दूसरी बात, यहाँ पे जो हमारा मतलब मैं जो मैथमेटिकल टूल यूज़ करने वाला हूँ इन दोनों टर्म्स को समझाने के लिए, जो मैथमेटिकल टूल्स यूज़ करने वाला हूँ, मतलब डिफरेंशिएशन यूज़ करने वाला हूँ, वो देखो उसका डिफरेंशिएशन लिख के बताता हूँ। डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन जो होगा ना, मतलब चाहिए मुझे इसको एक्सप्लेन करने के लिए, बात ऐसी है। आपको कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिसके जिसके कॉम्बिनेशन में मैथ्स होगा, कुछ कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो मैथमेटिक्स नहीं रखेगा, ठीक है। तो मुझे तो डिफरेंशिएशन बताना है। अब देखो डिफरेंशिएशन जो होता है ना, वो क्लास इलेवेंथ इलेवेंथ का जो मैथ्स है उसमें कवर किया जाता है। ट्वेल्थ में भी थोड़ा सा कंटिन्यूशन होगा इसका, डिफरेंशिएशन का बात कर रहा हूँ। तो इसका मतलब ये है कि <clears throat> जो बच्चे मैथमेटिक्स, जिसका मैथमेटिक्स है, मतलब कॉम्बिनेशन में मैथमेटिक्स है, तो वो बच्चा तो डिफरेंशिएशन जो होगा इलेवेंथ मैथमेटिक्स से पढ़ लेगा, मतलब अभी शायद ना पढ़े, but with the passage of time, जैसे कि वो उसका मैथमेटिक्स सिलेबस कवर करना है, तब तो एक टाइम आएगा जहाँ पे उसको डिफरेंशिएशन पढ़ना ही होगा, ये सिलेबस में है ही है, है ना। तो देखो मैं यहाँ पे जितना भी इंफॉर्मेशन दूंगा मतलब इसको एक्सप्लेन करने के लिए, उतना काफ़ी नहीं होगा, क्योंकि बच्चे जो है ना, मतलब डिफरेंशिएशन का बात कर रहा हूँ, डिफरेंशिएशन के ऊपर मैं बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे सकता हूँ, जैसे कि मैथमेटिक्स में है, तो उतना ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मुझे देना नहीं है, तो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा नहीं, क्योंकि मुझे ये वाला टर्म्स ही इंट्रोड्यूस करने हैं, उसका कॉरस्पॉन्डिंग जो डिफरेंशिएशन का कॉन्सेप्ट आता है वही बताना है। बहुत ज़्यादा बताने जाऊँगा तो होगा क्या, जो ये वाले बच्चे हैं जिसके पास मैथ्स है ही नहीं, वो तो समझेगा ही नहीं, उसको समझना है भी नहीं। तुम्हें समझना अगर है, तुम अगर सोचते हो कि सर मुझे थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए, मुझे थोड़ा सा इलेबोरेशन चाहिए डिफरेंशिएशन का, तो तुम्हारे लिए मतलब ये जो बच्चे हैं जिसके पास मैथमेटिक्स है उसके लिए तो डिफरेंशिएशन चैप्टर है ही, वो तो वहीं से जान ही जाएगा, इसको तो जानना ही नहीं है। तो तुम्हें पता चल जाएगा with the passage of time जब तुम सिलेबस में आगे बढ़ोगे मैथमेटिक्स के। यहाँ पे तुम पूरा इलाबोरेटली मतलब ये करोगे, डिस्कस, डिस्कस करेंगे तुम्हारे जो टीचर होंगे, है ना। और जिनका मैथमेटिक्स कॉम्बिनेशन है ही नहीं उनको तो ये जानना भी नहीं है, वो तो कहेंगे सर जितना आप इसमें दोगे उतना ही हम याद कर लेंगे। तो मैं उसी के हिसाब से मतलब दोनों के लिए फ़ायदा होगा कि मैं जितना चाहिए होगा, क्योंकि इनके बारे में भी सोचना है मुझे, इनके बारे में भी सोचना है, बट इन ये तो यहाँ से सीख जाएँगे और इनके लिए क्या होगा। तो यहाँ पे मैं उतना ही इन्फॉर्मेशन दूँगा कि जितना कि मुझे ये दोनों टर्म्स एक्सप्लेन करने के लिए चाहिए होगा, ठीक है। मैं कुछ चीज़ें ऐसे बताऊँगा कि भाई तुम इसको ऐसे याद कर लो, ठीक है। जैसे कि मान लो एक चीज़ मैं लिख के देता हूँ, जैसे कि A plus B whole square, इसको A square plus twice A B plus B square करके तुम लिख सकते हो, ठीक है। तो मैं अगर कहता हूँ कि भाई इसको याद कर लो, इसको याद कर लो, तो तुम क्वेश्चन में से पूछ सकते हो sir A plus B whole square जो होगा वो ये फॉर्मूला कैसे आता है। तो इसका एक्सप्लेनेशन ऐसा है ना, A plus B into A plus B करो, फिर ए ए इंटू करो, फिर इसको इंटू करो, फिर इसके साथ इसको इंटू करो और इसके साथ इसको इंटू करो। ये है एक्सप्लेनेशन। मैं ये एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ। तो देखो <clears throat> ये वाला जो स्टूडेंट्स होंगे उसको तो ये एक्सप्लेनेशन चाहिए होगा एक्चुअली, और वो ऐसा एक्सप्लेनेशन यहाँ से मिल जाएगा, और ये वाले स्टूडेंट्स जो है उसको इसी से काम कर, करना है, ठीक है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अल्टीमेटली ये जस्ट एक एग्जाम्पल था बस समझाने के लिए और कुछ नहीं। इतना मतलब A plus B whole square हम यहाँ पढ़ने के लिए नहीं आए हैं, बस इतना कह रहा हूँ कि कुछ फॉर्मूलास होगा जो मैं बताऊंगा यहाँ पे कि इसको याद रखना है। तो याद रखने के लिए इसको तो याद ही रखना है और इसको समझना है, तो ये यहाँ पे समझ जाएगा। और इसको समझा, समझना है भी नहीं, तो इसको सिर्फ याद ही रखना है। तो मैं वही करूँगा जो दोनों के लिए ठीक हो। तो कुछ जगह पे मैं ऐसे कहूँगा कि इसको याद रखना है, तो तुम याद रखोगे, ठीक है। तो ये तो याद ही रखेगा और इसको समझना है तो वो यहाँ से सीख जाएगा। क्लियर है ना? A plus B whole square के चक्कर में मत पड़ो, <laughs> वो जमाना खत्म हो चुका है। चलो <clears throat> तो ये डिफरेंशिएशन पढ़ाते हुए जब आएंगे तब तो बात करेंगे ऑब्वियसली, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। देखो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी जैसे भी डेफिनेशन होगा ना, मतलब जो भी मैथमेटिकल टूल यूज करेंगे, मैथमेटिकली हम जैसे इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे, एग्जैक्टली सेम सिचुएशन ही क्रिएट होगा उसमें इंस्टेंटेनियस Acceleration में। तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी जो है उसको समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी जो है उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो पहली बात तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी जो है वो चाहिए क्यों? इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी जो है वो चाहिए क्यों? तुम्हारे पास जो वेलोसिटी का वेलोसिटी तुमने सीखा हुआ है वो तो एवरेज वेलोसिटी था, है ना। एवरेज वेलोसिटी तुमने सीखा हुआ है। तुम्हारे पास ऐसे सिचुएशन है कि कोई ऑब्जेक्ट अगर A to B distance cover कर रहा है, यहाँ पे एक्स वन पोजीशन है, यहाँ पे एक्स टू पोजीशन है, इसमें टी वन टाइम लगाया था, पूरा टी टू टाइम लगाया था, तो एवरेज वेलोसिटी का तुम्हारे पास ऐसा एक्सप्रेशन था।
है ना? ये चीज़ क्लियर है? तो तुम्हारे पास एवरेज वेलोसिटी का इंफॉर्मेशन था, बट तुम्हें इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी क्यों चाहिए, पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे। फिर अगर ये जान लिए तो हम इसको डिफाइन करने की कोशिश करेंगे कि व्हाट इज इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, ठीक है। फिर इसको डिफाइन करने की कोशिश करेंगे, फिर हम ये भी जानेंगे कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी जो है वो निकालते कैसे हैं, ठीक है। तो ये स्टेप्स होंगे कुछ ऐसे, हम चलेंगे कि हमें एवरेज वेलोसिटी पता है, एवरेज वेलोसिटी हमने सीखा हुआ है, एवरेज टर्म क्यों यूज़ कर रहे हो वो भी तुम्हें पता है, मैंने एवरेज वेलोसिटी जब पढ़ाया था उस लेक्चर में सारा डिटेल्स बता दिया था। अब तुम्हारे पास नया टर्म, टर्म आ गया है, वो है इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। तो हम यहाँ पे ये जानने की कोशिश करेंगे वाई क्यों चाहिए हमें, फिर इसको डिफाइन करने की कोशिश करेंगे, फिर इसको कैसे निकालते हैं वो जानने की कोशिश करेंगे। तो वाई का आंसर पहले हम ढूंढते हैं। देखो ऐसा है कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी जो होगा, यहाँ पे लिख देता हूँ फिर से ये वाला चीज़, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, एवरेज वेलोसिटी जो होता है, एवरेज वेलोसिटी मतलब ये वाला जर्नी तुमने जो किया है, ये वाला जो जर्नी किया है यहाँ से लेकर यहाँ तक, मान लो ये 10 किलोमीटर का जर्नी है, ठीक है। तो 10 किलोमीटर जर्नी के लिए तुमने कहा कि तुम, तुम्हारे पास ये जो डिस्टेंस है 10 किलोमीटर जर्नी <coughs> को कवर अप करने के लिए, मैंने पूछा कि कितना वेलोसिटी तुमने मेंटेन किया हुआ है, तो तुम कहोगे, तुम तो वैसे ये वाला चीज़ मैंने बता दिया कि तुम तो ऐसे नहीं कहोगे यहाँ पे तुमने ब्रेक मतलब ब्रेक अप्लाई करना पड़ा, यहाँ पे वेलोसिटी जो है बढ़ा दिया, फिर इस पॉइंट पे वेलोसिटी घटा, फिर यहाँ पे ट्रैफिक जाम था, ये सब तो तुम नहीं बताओगे मुझे, तुम इकट्ठा मुझे एक, एक कांस्टेंट वैल्यू बता दोगे। तुम मुझे बताओगे कि सर यहाँ से लेके ए टू बी तक जाने में मुझे 70 किलोमीटर पर आवर बहुत ज़्यादा स्पीड मेंटेन किया हो, ठीक है, इतना। तो दिस इज व्हाट, मतलब average velocity is telling you what, it is telling you how fast the object is moving at an average, है ना, at an average how fast the object is moving. तो इस एवरेज वेलोसिटी से हमें क्या पता चल रहा है कि एक ऑब्जेक्ट जो कार होगा, कोई भी मतलब बॉडी होगा जो, जो मूव कर रहा है, वो एक सर्टेन डिस्टेंस कवर कर रहा है, तो हाउ फास्ट मतलब इतना मूव कर रहा है। एवरेज वेलोसिटी एक ही आंसर हो रहा है तुम्हारे पास 70 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। बट इस जर्नी में प्रैक्टिकली हमें पता है कि हर एक पॉइंट्स में, मान लो यहाँ पे एक पॉइंट में ले रहा हूँ सी, यहाँ पे एक पॉइंट और डी, यहाँ पे ई, तो इन पॉइंट्स में तुम्हारे पास जो वेलोसिटी होगी, वेलोसिटी तो होगा ही इस पॉइंट्स पे, क्यों? क्योंकि तुम तो मूव कर रहे हो, ए टू बी जाना है तुम्हें, तुम सर्टेन वेलोसिटी लेके चल रहे थे, एवरेज एट एन एवरेज पूछा तो तुम कह रहे हो कि 70 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, मतलब तुम मुझे कह रहे थे कि कितना speed, how fast the object is moving, इतना ही इंफॉर्मेशन दिए हो तुम मुझे, किससे? एवरेज वेलोसिटी से। Now you are quite interested to know what is the velocity at that particular point, C point.
देखो ये तो तुम्हें पता ही है कि सी पॉइंट में 70 किलोमीटर पर आवर जो वेलोसिटी होगा वो तो होगा नहीं, वो तो तुमने एवरेज बताया, एवरेज तुमने मुझे एक इन्फॉर्मेशन दे दिया कि 70 किलोमीटर पर आवर है एवरेज वेलोसिटी, है ना, एवरेज वेलोसिटी 70 किलोमीटर पर आवर है। अब मैं पूछ रहा हूँ कि इस पॉइंट पे कितना है, तो तुम्हें तो पता है ना कि यहाँ पे हर एक जगह पे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम, प्रॉब्लम मीन्स मतलब तुमने ब्रेक अप्लाई किया होगा, ट्रैफिक जाम हो सकता है, तुम्हें खाली रास्ता मिला होगा, बहुत ज़्यादा स्पीड से चलाए हो, है ना। तो तुम्हें तो वैसे पता ही है कि हर एक पॉइंट्स में डिफरेंट डिफरेंट वेलोसिटीज था, एट एन एवरेज हो गया 70 किलोमीटर पर आवर। अब somebody is interested to know what is the velocity at that particular point और एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट, तब तो वो डिफरेंट आंसर होगा ना, वो तो वो तो एवरेज वेलोसिटी होगा नहीं। मतलब तुम्हें अब यहाँ पे किसी एक पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ इस पॉइंट पे, मतलब एक पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम में पूछ लिया, है ना, पर्टिकुलर एक इंस्टेंट ऑफ टाइम में पूछ लिया। मान लो कह रहा है कि 12 सेकंड है यहाँ पे इस जर्नी का, जर्नी का यहाँ पे कितना मतलब वेलोसिटी मेंटेन हुआ है, ठीक है। तो देखो ये जो है इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी जो है, एवरेज जो वेलोसिटी होगा वो क्या होगा कि how fast the object is moving, but instantaneous velocity तुम्हें ये इन्फॉर्मेशन देगा हर एक पॉइंट में, हर एक इंस्टेंट में कितना कितना वेलोसिटी इसने मेंटेन किया हुआ है। समझ रहे हो ना, इस जर्नी में हर जगह पे हर एक पॉइंट्स में कितना कितना वेलोसिटी मेंटेन किया हुआ है। तो इसलिए हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि velocity of an object at a particular instant of time. तो velocity of an object at particular instant of time हमें जानने के लिए इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी चाहिए। एट एन एवरेज कितना फास्ट मूव कर रहा है उसके लिए तो एवरेज वेलोसिटी है, बट हर एक पॉइंट है वेलोसिटी तुम्हारा चेंज हो रहा है, वो तुम्हें पता ही है, पता है इसीलिए तो तुम एवरेज लेकर डील कर रहे हो। But somebody is interested to know what is the velocity at that particular point, तो इसके लिए हमें क्या चाहिए होगा, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। वो क्लियर है कॉन्सेप्ट, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, चलो। तो ये इसका एग्जैक्ट डेफिनेशन नहीं है, मैंने इसको ऐसे बताया कि इसका रीजन क्यों है, क्या है, मतलब इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी तुम्हें क्यों चाहिए, कि velocity of of an object at a particular instant of time अगर तुम्हें डिटरमाइन करना है तो ये चाहिए। अब देखो फिर से देखो, <clears throat> तुम्हारे पास एवरेज जो वेलोसिटी होता है, एवरेज जो वेलोसिटी होगा, यहाँ पे लिख देता हूँ फिर से एक बार, ठीक है, ए टू बी, तो इसके लिए एक्सप्रेशन तुम्हारे पास x two minus x one by T two minus T one है। ठीक है, अब तुम बात को समझो कि तुम्हारे पास ये जर्नी में इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे तुम्हें पर्टिकुलर इस इंस्टेंट पे तुम्हें इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी चाहिए। इस इंस्टेंट, इस पॉइंट पे तुम्हें इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी डिटरमाइन करना है। तो फर्स्ट पॉइंट इज दैट क्या हम इंस्टेंट, अब मैं इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी को डिफाइन भी करने वाला हूं, ठीक है। तो पहली बात तो क्या एवरेज वेलोसिटी से, क्या एवरेज वेलोसिटी से हम इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी तक पहुंच सकते हैं? इज इट पॉसिबल? मुझे एक क्वेश्चन पूछा गया कि ये वाला जर्नी है, इसमें एवरेज वेलोसिटी जो है इसका एक्सप्रेशन ऐसे है, इसको मैंने ऐसे लिखा था, तुम्हें अगर याद होगा इसको ऐसे लिखा था, तो v equal to del x by del t, ठीक है। एक बार और लिख लेता हूँ ताकि ये चीज़ क्लियर रहे, ठीक है। अब मुझे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि इस जर्नी में इस पॉइंट में, इस पॉइंट पे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी कितना है। देखो, कोई पर्टिकुलर अगर इंस्टेंट पे तुम हो ना, कोई एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पे हो, तो उस इंस्टेंट पे क्या तुम बहुत ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर पाओगे? समझ रहे हो ना? मान लो यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से ये ए टू बी था, ये डिस्टेंस था टेन किलोमीटर, और किसी एक इंस्टेंट में तुमने पूछ लिया, मान लो सिक्स सिक्स सेकेंड में पूछ लिया, सिक्स सेकेंड में इसका कितना मतलब इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी हो, तो सिक्स सेकेंड में उसी इंस्टेंट में गाड़ी तो मूव कर रहे हैं, बट उसी इंस्टेंट में, उसी इंस्टेंट में तुमने ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर लिया क्या? सिक्स सेकेंड में तुमने क्या बहुत ज़्यादा पूरा डिस्टेंस कवर कर सकते हो? सिक्स सेकेंड में तुम क्या टेन किलोमीटर कवर कर सकते हो? समझ रहे हो ना? मतलब ट्रांजिशन ऐसा है, फिफ्थ सेकंड ये है, ये सिक्स सेकंड है, तो फिफ्थ सिक्स सेकंड में ये वाला ट्रांजिशन है। इस ट्रांजिशन में तुम वैसे तो पूछेंगे पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम है, पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम मतलब सिक्स सेकंड में तुम्हें पूछ रहे हो, तो सिक्स सेवन सेकंड टाइम तो देखो चल रहा है, टाइम तो चल रहा है, है ना। उसके साथ साथ जो ऑब्जेक्ट है वो भी तो मूव कर रहा है। सिक्स सेकंड जब हुआ तब भी तो ऑब्जेक्ट मूव कर गया। तो मैं ये कह रहा हूँ जब सिक्स सेकंड हुआ और ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तो क्या ऑब्जेक्ट ने पूरा डिस्टेंस कवर कर लिया? What is the answer? पूरा डिस्टेंस तो कवर नहीं कर पाया, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस कवर किया क्या? तो बहुत ज़्यादा डिस्टेंस तो कवर कर नहीं पाएगा, बहुत छोटा सा डिस्टेंस कवर करेगा, है ना। जैसे कि हमारे पास x two minus x one है, तो एक्स टू इस ये वाला एंड है, एक्स वन ये वाला एंड है, तो ये वाला डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है। समझो बात को, मैंने कहा कि टेन किलोमीटर है। अब तुम्हारे पास अगर टाइम तुमने बहुत घटा दिया, टाइम तुमने बहुत ज़्यादा कम कर दिया, है ना, तो टाइम तुमने बहुत ज़्यादा कम कर दिया, कम कम हो गया तो फिर मतलब ये बहुत ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर नहीं पाएगा। अगर यहाँ से लेके यहाँ तक जर्नी में ये टेन किलोमीटर है, टेन किलोमीटर जर्नी में ये टाइम लगा रहा है मान लो थर्टी मिनट्स, ठीक है। अब मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि भाई टेन मिनट्स तक चलो, तो तुम मुझे कहोगे सर टेन मिनट्स में टेन किलोमीटर अगर मुझे कवर करना है तो बहुत ज़्यादा स्पीड से जाना होगा, जाना होगा। बट मान लो तुम्हारे एवरेज जो <clears throat> वेलोसिटी है सेवेंटी किलोमीटर पर आवर है, ठीक है, और ये वाला टाइमिंग मैंने टेन मिनट्स दिया तो बहुत ज़्यादा स्पीड से तुम्हें जाना है, और टाइम और घटा दिया अगर फाइव मिनट्स कर दिया, मतलब ये वाला डिस्टेंस कवर करना है तुम्हें फाइव मिनट्स में, तो तुम कहोगे इतना कम टाइम अगर मुझे दे रहे हो, मान लो मैंने कहा कि अब तुम्हें मिल रहा है एक मिनट, एक वन मिनट मिल रहा है, ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तुम्हें एक मिनट मिल रहा है। पहले मैंने कहा कि टेन किलोमीटर तुमने कवर किया थर्टी मिनट में, फिर तुम्हारा जो टाइम इंटरवल है ना वो मैंने रिड्यूस कर दिया, मैंने कहा कि फिर तुम्हें मैंने दिया कि टेन मिनट्स में, अब बताओ बहुत जल्दी कवर कर लोगे, कवर कर लोगे पूरा डिस्टेंस टेन किलोमीटर, तो तुम कहोगे कि सर बहुत स्पीड से जाना पड़ेगा, वेलोसिटी बहुत ज़्यादा होना चाहिए। तो यहाँ पे जितना वेलोसिटी तुमने मेंटेन किया, अगर वही वेलोसिटी तुम यहाँ पे भी मेंटेन करते हो तब तो पहुँच नहीं पाओगे, क्योंकि उस वेलोसिटी में तो थर्टी मिनट लगता है ना टेन किलोमीटर कवर करने के लिए। अब मैंने तुम्हें तुम्हारा जो टाइमिंग है वो रिड्यूस कर दिया, टेन मिनट्स दे दिया, तो उसी वेलोसिटी से जाओगे तो टेन मिनट्स में तो ये वाला डिस्टेंस कवर नहीं कर पाओगे, थोड़ा सा कम करोगे। फिर अगर उसी वेलोसिटी से जा रहे हो तो <clears throat> फाइव मिनट में तुम मतलब वो ये वाला डिस्टेंस कवर कर नहीं पाओगे। एक मिनट में कितना डिस्टेंस कवर कर लोगे, बहुत ही कम है ना। टेन सेकेंड अगर मैं बता रहा हूँ, टेन सेकेंड, टेन सेकेंड में तुम कितना डिस्टेंस कवर कर लोगे, टेन किलोमीटर तो कवर नहीं कर पाओगे, बहुत कम डिस्टेंस कवर करोगे, समझ रहे हो ना। तो क्वेश्चन ये था कि एवरेज वेलोसिटी जो है, एवरेज वेलोसिटी जो है, एवरेज वेलोसिटी से क्या हम पर्टिकुलर इंस्टेंट पे पहुँच सकते हैं, पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पे पहुँच सकते हैं? तो इस, इस चीज़ को ना बारीकी से समझो, नहीं तो कुछ नहीं समझ पाओगे। इसको मैं बाद में ग्राफ से ही बताऊँगा, पहले ऐसे समझ लो कि हमारे पास ये था टेन किलोमीटर है ना, तो इसके लिए तुम्हारे पास ये वाला सिचुएशन हो गया। अब हमें कोई पर्टिकुलर इंस्टेंट पे जानना है, मान लो, मान लो यहाँ पे जानना है, यहाँ पे ये टी इक्वल टू मैं कह रहा हूँ कि सिक्स सेकेंड आर्बिट्रेरी ले रहा हूँ, तो t equal to six second में बहुत ज़्यादा डिस्टेंस कवर तो कर नहीं पाएगा वो, समझ रहे हो ना। यहाँ पे टी वन है, यहाँ पे टी टू है। अब T two minus T one जो है, T two minus T one जो है, मगर इन दो पॉइंट्स में लाता हूँ, पॉइंट सी, ये वाला पॉइंट सी लिखा था मैंने, पॉइंट डी, पॉइंट टी, इन दोनों का टाइम इंटरवल, इन दोनों के टाइम इंटरवल से थोड़ा कम होगा, है ना, समझ रहे हो ना। यहाँ पे टी टू है, यहाँ पे टी, टी वन है, तो T two minus T one जितना भी टाइम होगा, यहाँ पे एक टाइम लेता हूँ इन, इन दो जगह पे, इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे, तो ये जो ये टाइम इंटरवल होगा ये इससे थोड़ा सा कम होगा।
थोड़ा सा और, और एक पॉइंट लेता हूँ, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक। तो इन दोनों पॉइंट्स में जो टाइम इंटरवल होगा वो और छोटा होगा। देखो जैसे जैसे मैं टाइम इंटरवल को छोटा कर रहा हूँ ना, जैसे जैसे मैं टाइम इंटरवल को मतलब रिड्यूस कर रहा हूँ, तो मैं टाइम बहुत कम दे रहा हूँ। जैसे कि मैंने पहले भी यहाँ पे साइट किया था कि टेन किलोमीटर मैं <clears throat> टेन किलोमीटर तुम थर्टी मिनट्स में कवर कर रहे हो, फिर टाइम इंटरवल मैंने रिड्यूस कर दिया, मैंने कहा टेन मिनट्स, मैंने कहा फाइव मिनट्स, मैंने कहा वन मिनट, फिर मैंने कहा एक सेकेंड, है ना। तो इस तरीके से मतलब हो क्या रहा है कि जो टाइम इंटरवल है ना वो धीरे धीरे नज़दीक आ रहा है। जितना टाइम इंटरवल जो है ना, मतलब ये जो डिफरेंस है, ये जो डिफरेंस है बहुत क्लोज आ रहा है। पहले मैंने कहा कि T two minus T one जो है वो करीबन करीबन थर्टी मिनट्स तक है। फिर मैंने कहा कि तुम्हें कुछ रेस्ट्रिक्शन में दे रहा हूँ कि T two minus T one जो है अब टेन मिनट्स में हो गया, है ना। फिर अब तुम कहोगे sir T two minus T one जो है वो टेन मिनट्स में क्यों करना है, T two minus T one, T two minus T one जो है वो फाइव मिनट्स में क्यों करना है, T two minus T one जो है वो एक मिनट में क्यों करना है। जैसे जैसे देखो इस बात को समझो, ये ट्रांजिशन पीरियड को तुम समझो, जैसे जैसे मैं ऐसे कर रहा हूँ ना, इस चीज़ को घटा रहा हूँ ना, जैसे जैसे मैं इस चीज़ को घटा रहा हूँ वैसे वैसे तुम्हारा डिस्टेंस जो है घटते हुए आ रहा है, क्योंकि तुम्हें पता है एक डिस्टेंस है जो कि टेन किलोमीटर है वो एक मिनट में कैसे कवर कर दूंगा, एक मिनट में तो थोड़ा सा ही डिस्टेंस कवर होगा। टेन सेकेंड में मैं टेन किलोमीटर कैसे कवर कर लूंगा, टेन सेकेंड में मैंने टाइम इंटरवल दे दिया कि इन दोनों का बीच का इंटरवल है ten second, T two minus T one है टेन सेकेंड, तो टेन सेकेंड में टेन किलोमीटर कवर अप करना पॉसिबल होगा। बट ये तो सही है कि टेन सेकेंड में कुछ ना कुछ डिस्टेंस तो तुम कवर कर लोगे। मतलब जैसे जैसे देखो, जैसे जैसे तुम्हारे पास टाइम इंटरवल में अगर तुम रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हो, जैसे जैसे तुम टाइम इंटरवल्स में रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हो, ऐसे करके रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हो, वैसे वैसे क्या हो रहा है, डिस्टेंस कवर अप भी छोटा हो रहा है, है ना। जैसे कि टेन सेकंड में ये दोनों का इंटरवल अगर टेन सेकंड होता है, ये दोनों का इंटरवल अगर टेन सेकंड होता है, पूरा जर्नी तो है टेन किलोमीटर का, तो टेन सेकंड में तो तुम टेन किलोमीटर कवर कर नहीं पाओगे, बट थोड़ा सा डिस्टेंस तो कवर करोगे, है ना। थोड़ा सा डिस्टेंस मतलब कितना, इसको रफ कर देते हैं, थोड़ा सा डिस्टेंस मतलब टेन, टेन सेकंड में तुम मतलब इतना कितना डिस्टेंस कवर कर लोगे, है ना, बहुत छोटा सा डिस्टेंस कवर कर लोगे, समझ रहे हो ना, क्लियर है। जैसे कि, जैसे कि बात यह है कि तुम्हारे पास टी वन, ये टी टू, ये एक्स वन, ये एक्स टू, इस चीज़ को बार बार इसलिए बता रहा हूँ कि इसको, इसको समझना है। ये टेन किलोमीटर है, है ना। अब टू मीटर, टू मीटर अगर डिस्टेंस तुम कवर कर रहे हो, तो टू मीटर अगर डिस्टेंस तुम कवर कर रहे हो इस जर्नी से, टेन किलोमीटर जर्नी से तुम्हें कितना कवर करना है, टू मीटर, तो टाइम इंटरवल कितना होगा, थर्टी मिनट्स होगा। ये तुम्हारा टोटल जर्नी है कितना? टेन किलोमीटर का। टोटल जर्नी अगर टेन किलोमीटर होगा तो टू मीटर जब तुम कवर किए हो, टेन किलोमीटर से कितना कवर किए हो? टू मीटर। किसी भी जगह पे, अब तुम ये मत सोचना कि सर इस पॉइंट से लेके टू मीटर कवर करना है या लास्ट टू मीटर कवर करना है, कहीं से भी टू मीटर तुम कवर कर रहे हो। एक जर्नी है यहाँ से लेके यहाँ तक तुमने मूव किया, कहीं से भी टू मीटर कवर कर रहे हो, तो उस टू मीटर कवर करने के लिए क्या तुमने थर्टी मिनट्स लगाया? तुम कह रहे हो कि पूरा कवर करने के लिए मैं थर्टी मिनट्स लगा रहा हूँ। अब मैंने कहा कि चलो रेंडमली मैं यहाँ से एक मीटर वाला एक डिस्टेंस ले लेता हूँ, रेंडमली एक मीटर वाला डिस्टेंस ले लेता हूँ, तो वो एक मीटर डिस्टेंस तुम्हारा गाड़ी तो चल रहा है ना, एक मीटर समझ रहे हो ना, बहुत ज़्यादा तो लंबा नहीं होगा इतना। तो उस डिस्टेंस को कवर करने के लिए तुम्हें कितना टाइम लगा? अब तुम सोचो, तुम कहोगे सर वो डिस्टेंस तो फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में हो जाएगा। हाँ, तो यही कहना चाहता हूँ कि अगर तुमने तुम्हारा टाइम इंटरवल में रेस्ट्रिक्शन तुम दे रहे हो ना, तो उस रेस्ट्रिक्शन की वजह से तुम्हारा जो डिस्टेंस कवरेज होगा बहुत कम होगा, समझ रहे हो ना? तो इसलिए तो मैं कह रहा हूं कि मुझे पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पे चाहिए, मतलब मुझे इस पॉइंट पे चाहिए। <coughs> इसको रब करके फिर से करते हैं। मुझे ऐसे है, ए पॉइंट है, बी पॉइंट है, मुझे इस पॉइंट पे चाहिए। तो इस पॉइंट के लिए मैं क्या करूंगा, जो मेरा टाइम इंटरवल है ना उसको तो रिड्यूस कर दूंगा, उसको रिड्यूस करना है मुझे। रिड्यूस करते हुए तो बहुत कम डिस्टेंस होगा, समझ रहे हो ना? मतलब क्वेश्चन ये था कि क्या मैं एवरेज वेलोसिटी से इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी तक पहुंच सकता हूं? तो यस, पहुंच सकते हो। एवरेज वेलोसिटी का एक्सप्रेशन तुम्हारे पास ये है, एवरेज वेलोसिटी का एक्सप्रेशन तुम्हारे पास ये है, ठीक है। तो एवरेज वेलोसिटी से अगर तुम्हें इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी तक पहुंचना है तो क्या करना होगा, मतलब किसी एक पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ पॉइंट में तुम्हें पहुंचना है ना, इस पॉइंट में। तो ये जो टाइम इंटरवल है इसको तुम छोटा करते जाओ, अकॉर्डिंगली देखना कि डिस्टेंस कवर अप भी बहुत छोटा हो जाएगा, है ना। तुम बहुत टाइम दे ही नहीं रहे हो, तुम कह रहे हो कि मतलब मैं time T two minus T one five second दे रहा हूं, तो फाइव सेकेंड ये एंटायर जर्नी में तुम सिर्फ फाइव सेकेंड की बात कर रहे हो। एंटायर जर्नी में जहां पे मान लो थर्टी मिनट्स लगा हुआ है, उस एंटायर जर्नी में कहीं एक पॉइंट पे फाइव सेकेंड में तुमने पूछ लिया, तो देखो पूरा जर्नी कवर अप करने के लिए तुम्हें लग रहा था थर्टी मिनट्स, उसके कंपैरिजन में फाइव सेकेंड क्या है, नेग्लिजिबल है, है ना। मतलब T two minus T one का डिफरेंस जो है बहुत ही ज़्यादा स्मॉल है। मतलब T two minus T one का जो डिफरेंस है वो <clears throat> रिड्यूसेस टू जीरो टाइप है। इन दोनों में कोई डिस्टेंस रखना ही नहीं है, है ना, इन दोनों में कोई डिस्टेंस रखना ही नहीं है, एकदम फ्रैक्शन ऑफ सेकंड की बात कर रहा हूँ, है ना। तो उस टाइम में, उस टाइम में जब इन दोनों के बीच का जो इंटरवल होगा वो करीब करीब जीरो हो, होगा, तब तुम बहुत ज़्यादा डिस्टेंस कवर नहीं कर पाओगे, नियर बाई इस वाले पॉइंट में ही रह जाओगे।
समझ रहे हो या नहीं समझ रहे हो? अब मैं इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ कि एवरेज वेलोसिटी जो होगा वो है तुम्हारे पास del x by del t. अब मैं कह रहा हूँ कि इससे अगर मुझे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी चाहिए, मैं अगर इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी रखता हूँ, मैं अगर इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी इससे निकालना चाहता हूँ तो मैं ऐसे कहूँगा कि del x by del t लिख दूंगा यहाँ पे, बट मैं ये कहूँगा कि ये जो टाइम इंटरवल है ना, इसमें, इसमें तुम्हें लिमिट लगाना है, इसमें तुम्हें कुछ बैरियर लगाना है। कौन सा बैरियर? कि ये टाइम इंटरवल जो होना है T two minus T one, delta T मतलब होता है T two minus T one, तो ये जो टाइम इंटरवल है ना, इसमें तुम्हें लिमिट लगाना है, मतलब बैरियर लगाना है। ये टाइम इंटरवल बहुत ज़्यादा हो नहीं सकता। कितना हो सकता है? बहुत स्मॉल होगा। कितना स्मॉल? रिड्यूसेस टू जीरो। मतलब तुम, तुम्हें यह कहना है कि T two minus T one, जिसका मतलब डेल्टा टी है, मतलब delta T reduce tends to zero, delta T tends to zero, समझ रहे हो ना? तो इसको, इसको रब कर दो। इससे देखो, अगर मैं इंस्टेंटेनियस लिखना चाहता हूं तो del x by del t, मतलब एवरेज वेलोसिटी से इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी निकाला जा सकता है, बट उसमें करना क्या है? उसमें करना यह है कि जो डेल्टा टी होगा, डेल्टा टी मतलब, डेल्टा टी मतलब T two minus T one, ठीक है। तो डेल्टा टी इस, ये जो डिफरेंस होगा वो स्मॉल होना चाहिए, एकदम बहुत ज़्यादा स्मॉल, मतलब रिड्यूसेस टू जीरो तक होना चाहिए। इन दोनों में करीब करीब सेम ही है। तो उस केस में तुम्हारा जो पर्टिकुलर पॉइंट पे तुम पहुंच जाओगे, बहुत माइन्यूट डिफरेंस है, मतलब बहुत दूर तुम जा नहीं पाए, एक डिस्टेंस है, बहुत लंबा डिस्टेंस है, बट टाइम इंटरवल मतलब बहुत छोटा लिया, तो तुम इस पॉइंट पर रह जाओगे, तो इस पॉइंट में ही वेलोसिटी तुम्हें मिल जाएगा। कब रहोगे? जब तुम कहोगे कि ये मैथमेटिकल टूल है मैं यूज कर रहा हूँ कि limit delta t tends to, ये वाला साइन जो है ये है टेंस टू, तो लिमिट टेंस टू जीरो, ठीक है। तो यहां से तुम्हारा डिफरेंशिएशन का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो limit delta t tends to zero कैसे लिखा मैंने, मैंने कैसे लिखा देखो, लिमिट लिखा एल I am करके, या फिर तुम इसको ना एल टी भी लिख सकते हो, और इसके नीचे एकदम नीचे delta t tends to zero, या ऐसे लिखो या फिर तुम ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा तुम्हारे सिलेबस के हिसाब से मायने नहीं रखते, इस टर्म को इतना भी ज़्यादा मतलब वो मत इंपॉर्टेंस मत दो। हाँ, लिमिट वाला केस डिफरेंशिएशन चैप्टर में जिनके पास मैथमेटिक्स है उसको पढ़ना ही है, वो पढ़ेगा, बट मैंने यहाँ पे फिजिक्स एक्सप्लेन किया हुआ है कि मुझे एवरेज वेलोसिटी से इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी तक पहुँचना है, मतलब पर्टिकुलर एक इंस्टेंट में बहुत लंबा जर्नी है बट उस जर्नी के किसी एक पॉइंट में, इस पॉइंट में पहुँच जाना है, इस पॉइंट में पहुँच जाना है। तो इस पॉइंट में पहुँच जाने के लिए क्या करना होगा? बहुत ज़्यादा टाइम इंटरवल दे नहीं सकता। टाइम इंटरवल बहुत ज़्यादा रिड्यूस कर दूँगा तो इसी पॉइंट में पहुँच जाऊँगा। समझ रहे हो ना? तो देखो, <clears throat> इसका जो नेक्स्ट स्टेप होता है ना, उसको तुम्हें याद रखना है। इसका जो नेक्स्ट स्टेप होता है, इसका जो नेक्स्ट स्टेप होता है तो वही डिफरेंशिएशन हो जाता है। तो इसका नेक्स्ट स्टेप मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ, इसको तो तुम्हें याद रखना होगा। इससे पहले इस चीज़ को एक बार और समझ लेते हैं। मतलब इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी अगर है मेरे पास, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी अगर है मेरे पास, मतलब तुम कहना चाहते हो किसी एक पॉइंट में, इस पॉइंट पे हो या फिर इस पॉइंट पे हो या फिर इस पॉइंट पे हो या फिर इस पॉइंट पे हो, है ना। ये एंटायर जर्नी है ए टू बी, बट यहाँ ए टू बी, यहाँ से लेके यहाँ तक तुम इंटरेस्टेड नहीं हो, यहाँ से लेके यहाँ तक तुम्हारे पास एवरेज वाला केस हो जाता है, है ना। You are interested in any points, मतलब किसी एक पॉइंट्स में तुम इंटरेस्टेड हो, इस पॉइंट में कितना वेलोसिटी है या फिर इस पॉइंट में कितना वेलोसिटी है या फिर इस पॉइंट में वेलोसिटी कितना है, ठीक है। देखो इस पॉइंट में जब तुम ये interval reduce tends to zero हो जाएगा, मतलब यहाँ पे बहुत छोटा डिस्टेंस ही कवर होगा, है ना। <coughs> जब तुम कह रहे हो कि ये दोनों जो टाइम इंटरवल है करीब करीब जीरो है, यहाँ पे अगर देखो, यहाँ पे अगर T two equal to thirty है और यहाँ पे T one equal to zero second है, तो जीरो सेकेंड से लेके यहाँ तक जर्नी थर्टी मिनट तक, थर्टी मिनट का जर्नी है, तो इतना डिस्टेंस कवर हो गया। अब मैं कह रहा हूँ ये T two minus T one बहुत कम है, फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड है, मतलब दोनों में अंतर है ही नहीं। तो उस टाइम में जो ऑब्जेक्ट मूव कर रहा होगा बहुत छोटा डिस्टेंस कवर करेगा, समझ रहे हो ना। मतलब ये जो एंटायर जर्नी है ना, तुम कहना चाहते हो कि इस एंटायर जर्नी में किसी भी पॉइंट में तुम पर्टिकुलर इंस्टेंट में तुम इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी निकाल सकते हो, ठीक है। तो किसी भी पॉइंट को तुम चूज कर सकते हो, किसी भी पॉइंट को चूज करके उस पॉइंट के कॉरस्पॉन्डिंग तुम इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी डिटरमाइन कर सकते हो। इस बात को समझो कि ये एंटायर जर्नी है, इस एंटायर जर्नी में कोई सा भी पॉइंट तुम ले सकते हो और उस पॉइंट में तुम इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी डिटरमाइन कर सकते हो। अगर ऐसा है तो इसका मतलब यह है कि किसी भी पॉइंट, मतलब तुम मुझे टाइम बता दोगे ना, टाइम के हिसाब से डिटरमाइन कर लेंगे। तो इस हिसाब से इस एंटायर जर्नी को ना हम छोटे-छोटे पार्ट्स में डिफरेंशिएट कर सकते हैं, है ना। ऐसे छोटे-छोटे पार्ट्स में डिफरेंशिएट कर सकते हैं। ये जो ऐसे लाइनिंग में दे रहा हूँ, इसका मतलब क्या है, ये, ये भी एक डिस्टेंस है। जैसे तुम यहाँ पे एक लाइन दिए हो, यहाँ पे एक लाइन दिए हो, तो ये टोटल डिस्टेंस है, है ना। ये टोटल टेन किलोमीटर वाला डिस्टेंस है। बट तुमने क्या कर दिया, तुमने टाइम इंटरवल रिड्यूस कर दिया, तो इस हिसाब से ये बहुत छोटा डिस्टेंस कवर कर पाया।
अब तो पॉइंट अब छोटा डिस्टेंस कवर कर पाया, मतलब ये तो ऐसा है कि कौन सा पॉइंट पे तुम इंटरेस्टेड हो। तुम अगर सी पॉइंट पे इंटरेस्टेड हो तो यहाँ पे time interval tends to zero होगा, अगर तुम आर पॉइंट पे इंटरेस्टेड हो तो यहाँ पे time interval tends to zero होगा, है ना। मतलब ये कहना चाहता हूँ कि T two minus T one अगर टेंस टू जीरो होता है ना, तो उसका कॉरस्पॉन्डिंग जो डिस्टेंस कवर अप होता है वो भी स्मॉल ही होता है, है ना, बहुत ज़्यादा स्मॉल होगा। तो इसलिए कह रहा हूँ कि एक एंटायर जर्नी को हम इंस्टेंटेनियस अगर हमें चाहिए, किसी एक एंटायर जर्नी से हमें इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी चाहिए, तो उस एंटायर जर्नी को हम क्या कर सकते हैं, छोटे-छोटे पार्ट्स में डिफरेंशिएट कर सकते हैं, है ना। छोटे-छोटे डिस्टेंस में, ऐसे डिस्टेंस में, मतलब इतना डिस्टेंस कब कवर अप होगा, जब T two minus T one tends to zero होगा तभी तो ये बहुत स्मॉल हो जाएगा। T two minus T one बहुत लंबा है, मतलब बहुत ज़्यादा है, टेन थर्टी मिनट्स है, तो बहुत ज़्यादा डिस्टेंस कवर किया। अब T two minus T one बहुत रिड्यू टेंस टू जीरो हो गया, टेंस टू जीरो हो गया, तब क्या हो गया, ये चीज़ बहुत, मतलब ये डिस्टेंस जो है वो टेन किलोमीटर नहीं रहा, बहुत छोटा हो गया, है ना, समझ रहे हो। तो इस, मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं इस जगह पे ये कहना चाहता हूँ कि कैसे डिफरेंशिएशन का कॉन्सेप्ट आ गया। मतलब इस एंटायर जर्नी को तुम छोटे-छोटे पार्ट्स में डिफरेंशिएट कर सकते हो, छोटे-छोटे डिस्टेंसेस में, है ना, बहुत छोटे-छोटे डिस्टेंसेस में तुम डिफरेंशिएट कर सकते हो। ये वाला लाइनिंग क्या इंडिकेट कर रहा है, जैसे कि ये लाइनिंग और ये लाइनिंग इंडिकेट कर रहा है कि इतना डिस्टेंस, ये छोटा सा डिस्टेंस इंडिकेट कर रहा है। ये छोटा डिस्टेंस कब होगा, ये छोटा डिस्टेंस तब होगा जब T two minus T one tends to zero होगा, इन दोनों का इंटरवल बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इसीलिए मतलब यहाँ पे भी डिफरेंशिएशन हमें लगता है। मतलब ये समझाने समझा इसलिए रहा हूँ कि ताकि तुम्हें पता चले कि एक एंटायर जर्नी को तुम बहुत छोटे-छोटे डिस्टेंसेस में डिफरेंशिएट कर सकते हो। इस तरीके से तुम मान लो ये वाला यहाँ पे, यहाँ पे एक पॉइंट ले लेता हूँ टी, यहाँ पे तुम इंटरेस्टेड हो, है ना, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के बारे में जानने के लिए। मैंने पहले ही बताया कि what is the requirement, instantaneous velocity क्यों चाहिए, क्योंकि एक एंटायर जो जर्नी होगा उस जर्नी में एट एन एवरेज कितना वेलोसिटी, मतलब how fast the object is moving वो तुम बता रहे हो, बट पर्टिकुलर इंस्टेंट्स में कितना कितना वेलोसिटी मेंटेन हो रहा है वो तुम इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे हो। तो इसलिए पर्टिकुलर इंस्टेंट में तुम्हें अगर ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी चाहिए तो तुम क्या करोगे कि टाइम इंटरवल को रिड्यूस कर दोगे उस पॉइंट पे, उस पॉइंट पे टाइम इंटरवल को रिड्यूस करोगे तो उस पॉइंट में जो डिस्टेंस कवर होगा वो बहुत छोटा होगा, ठीक है। तो here comes the concept of differentiation कि एक एंटायर जर्नी को हम छोटे-छोटे डिस्टेंसेस में, एक बड़ा वाला डिस्टेंस है जो कि टेन किलोमीटर है, उसको बहुत ही छोटा-छोटा डिस्टेंस में बहुत लंबा, मतलब बहुत पार्ट्स में हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा पार्ट्स में हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं। क्लियर है ना?
<laughs> आई होप कि क्लियर होगा। तो देखो, इसको मैंने कहा कि इसके ऊपर बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट मत करो। ये कैसे लिखा मैंने, ये तुम्हें एक्सप्लेन कर दिया कि मुझे एवरेज वेलोसिटी का एक जो एक्सप्रेशन था, एवरेज वेलोसिटी का एक्सप्रेशन क्या था कि del x by del t. तो मैंने कहा कि भाई इससे क्या मुझे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का एक्सप्रेशन मिल सकता है? तो मैंने कहा हाँ मिल सकता है। कैसे? कि मैं यहाँ पे इसके ऊपर बैरियर पुट करूँ, इसके ऊपर लिमिट पुट करूँ कि डेल्टा टी जो होगा वो टेंस टू जीरो होना चाहिए बस। तो इसको तुम ऐसे याद रखोगे। इसके पीछे कितना मैथमेटिक्स है, कौन कौन सा मैथमेटिकल फॉर्मूला से आया, क्या हुआ नहीं हुआ, ये तुम्हें जानना नहीं है। मैथमेटिकली कैसे मैं एक्सप्लेन करूंगा वो मैंने पहले ही बता दिया था। अब जो लिख रहा हूँ ये वाला लाइन भी तुम्हें याद करना है। तो इस चीज़ को ना मैथमेटिकली ऐसे लिखा जाता है कि d x by d t. तो अल्टीमेटली तुम्हारे पास जो एक्सप्रेशन आया we instantaneous का वो ऐसा आया d x by d t, ठीक है। डी एक्स जो इंडिकेट कर रहा है ना, डी एक्स इंडिकेट कर रहा है स्मॉल डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, और डी टी भी इंडिकेट कर रहा है स्मॉल टाइम इंटरवल। वैसे ये डिफरेंशिएशन होता है, इसको रीड तुम ऐसे करोगे, differentiation of x with respect to time, ठीक है, differentiation of x with respect to time. मैं लिख के देता हूं। तो d x by d t को तुम ऐसे पढ़ोगे, विथ रेस्पेक्ट टू है, ठीक है। तो differentiation of x with respect to time, differentiation of x with respect to time, ऐसे पढ़ना है, ठीक है। हाँ, तुम्हारे दिमाग में ये आ रहा होगा सर इससे कैसे आ गया, तो जिसका मैथ्स नहीं है वो तो ऐसे ही सीखेगा, जिसका है वो तो मैथमेटिक्स में सीखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कुछ इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ नहीं, तुम बस ऐसे याद रखो कि अगर तुम किताब ही फॉलो करना कर सकते हो, वहाँ पे भी तुम्हें ऐसे ही मिलेगा, कुछ और इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा, <laughs> ठीक है। क्योंकि ये सिलेबस कुछ ऐसा है कि जो चैप्टर थ्री है वो बहुत मतलब फर्स्ट चैप्टर्स में आ जाता है ना, फर्स्ट थ्री चैप्टर्स में ये वाला chapter, first one two chapter तो बहुत छोटा छोटा चैप्टर है, तो ये बहुत जल्दी कोई भी फिजिक्स अगर पढ़ाता होगा तो बहुत जल्दी चैप्टर थ्री में आ जाएगा। ये फिजिक्स की बात कर रहा हूँ। अगर मैथमेटिक्स पढ़ा रहा है ना कोई टीचर, तो डिफरेंशिएशन वो स्टार्टिंग में शुरू नहीं कर सकता, थोड़ा सा टाइम लगेगा उसको। तो इसलिए ऐसा होता है, हर बार ही ऐसा होता है, अगर कोई भी टीचर फिजिक्स का टीचर, कोई भी फिजिक्स का टीचर अगर फिजिक्स पढ़ाता है ना, तो उसको पहले डिफरेंशिएशन मतलब बताना पड़ता है। अब जब वो डिफरेंशिएशन बताएगा ना, तो जिस बच्चे का कॉम्बिनेशन में मैथमेटिक्स होगा नहीं वो समझेगा नहीं, और जिसका मैथमेटिक्स है वो क्वेश्चन पूछेगा कि क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है। बट ये सारा आंसर उसको मैथमेटिक्स में ही मिल जाएगा। बट मैथमेटिक्स टीचर जो है वो तो पहले ये स्टार्ट नहीं करेंगे, सेट वाला स्टार्ट करेंगे, इनइक्वलिटीज होगा वो स्टार्ट करेंगे, है ना। तो with the passage of time तुम जान जाओगे, ठीक है, इतना। तो यहाँ पे डिफरेंशिएशन का एक ये तुम्हारे पास फॉर्मूला हो गया। तो यहाँ, यहाँ से हम इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी को डिफाइन ऐसे करेंगे कि it is the limiting value, it is the limiting value, ऐसे लिख देते हैं, it is the limiting value of, it is the limiting value of average velocity, it is the, मतलब पहले मैंने बताया कि velocity of an object at a particular instant of time होता है, फिर इसको ऐसे लिखोगे कि it is the limiting value of average velocity where the time interval tends to zero. तो एवरेज वेलोसिटी से ही तुम्हें इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी मिल रहा है, जहां पे तुम डेल्टा टी जो होता है, डेल्टा टी जो होता है उसमें जीरो पुट कर रहे हो, क्या लिमिट, जिसकी वजह से ये d x by d t हो रहा है। डेल्टा टी जीरो होने की वजह से बहुत ज़्यादा डिस्टेंस कवर नहीं कर पा रहे हो, तो डेल्टा टी बहुत छोटा है तो डी टी लिखेंगे, और उसका कॉरस्पॉन्डिंग जो डिस्टेंस कवरेज हो रहा है वो भी बहुत छोटा हो रहा है, इसके लिए इसको डी एक्स लिखेंगे, ठीक है। तो d x by d t. तो देखो यहाँ पे डिफरेंशिएशन का एक फॉर्मूला मैं दे रहा हूँ, एक फॉर्मूला है, इसको याद रखना है तुम्हें कि d d x of x to the power n, d d x of x to the power n, differentiation of x to the power n with respect to x, है ना। D d x of d d x, ऐसे ऐसे रीड कर रहा हूं मैं, d d x of x to the power n, या फिर तुम ऐसे कह सकते हो differentiation of x to the power n with respect to x, differentiation of x to the power n with respect to x, फिर से differentiation of x to the power n with respect to x, या फिर d d x of x to the power n. दो तरीके से कह रहा हूं, एक कह रहा हूं कि डी डी ऐसा मत पढ़ना, d divided by d x ऐसे नहीं पढ़ते हैं, ये तो मैथमेटिक्स है ना, ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है, तो इसको ऐसे मत पढ़ो कि डी डिवाइडेड बाई या फिर d x to the power n divided, divided by नहीं है, ऐसे नहीं पढ़ते, ठीक है। तो d d x of x to the power n ऐसे बोलो, या फिर तुम ऐसे कहो कि differentiation of x to the power n with respect to x, नीचे जो हो रहा है ना वो विथ रेस्पेक्ट टू हो रहा है, ठीक है। तो अगर ऐसे है हमारे पास, चलो लिखता हूं मैं फिर से, d d x of x to the power n, तो इसका आंसर होगा n x to the power n minus one, इसको याद रखना है, ठीक है। D d x of x to the power n का आंसर होता है n x to the power n minus one, ठीक है। तो इसको तुम्हें याद रखना है फॉर्मूले के हिसाब से, और इसी से हम प्रॉब्लम करेंगे। मान लो मेरे पास एक क्वेश्चन ऐसा है, कि d d x of x square, d d x of कैसे रीड किया मैंने, d d x of x square या फिर differentiation of x square with respect to x. तो ये फॉर्मूला था d d x of x to the power n. Formula क्या होता है, एन सामने आता है, तो एन यहाँ पे टू है, टू सामने आएगा, फिर एक्स टू दी पावर जो है उससे एक माइनस करना पड़ेगा, तो आंसर कितना होगा टू वन, मतलब ट्वाइस एक्स। इसका आंसर कितना होता है, ट्वाइस एक्स, ठीक है। देखो यहाँ पे अगर सामने कोई कांस्टेंट रहता है ना, मान लो ऐसा है d d x of three x cube, d d x of three x cube, कैसे रीड कर रहा हूं, डी डी एक्स ये ऑफ थ्री एक्स क्यूब, ठीक है। तो d d x of three x cube ये कांस्टेंट है ना, तो रूल कहता है, डिफरेंशिएशन का रूल कहता है कि कांस्टेंट को तुम डिफरेंशिएशन से बाहर निकाल लो। तो थ्री है ना, थ्री बाहर निकल गया, अकॉर्डिंग टू रूल जो कांस्टेंट होगा वो बाहर चला जाएगा, जो भी कांस्टेंट होगा, तो थ्री बाहर निकल गया, ठीक है। रहा क्या, d d x of x cube. अब तो ये चीज इससे मिलता है d d x of x cube, तो फॉर्मूला कह रहा है कि एन सामने आएगा, तो एन सामने आया into x to the power three minus one, है ना, तो ये हो गया नाइन और एक्स स्क्वायर, तो इसका आंसर ये है, ठीक है, क्लियर है। देखो ये सिंपल सिंपल सा चीज़ है, ये एग्जाम में आने वाला तो है नहीं, बट इससे हम प्रॉब्लम करेंगे तो इसको कॉपी में लिखना है तुम्हें। और एक करते हैं चलो, जैसे कि मान लो मेरे पास है, अ, d d t of five t square, तो d d t of five t square करना है तो क्या करेंगे, फाइव है तो ये बाहर निकलेगा, है ना, फिर तुम्हारे पास है d of t square by d t, तो फाइव है इंटू ये टू आएगा, फिर टी के पावर जो है उससे एक माइनस होगा तो टेन टी, ठीक है। देख रहे हो ना, अभी मैंने प्रॉब्लम स्टार्ट नहीं किया, अभी तो तुम्हें समझा रहा हूं कि कैसे कैसे करना है। फिर से करते हैं चलो, डी डी टी ऑफ फाइव। अब डी डी टी ऑफ फाइव क्या होगा, अब तुम कहोगे सर आपने कहा कि अगर कांस्टेंट है तो उसको बाहर निकालो, तो निकाल दिया। फिर डी डी टी ऑफ यहाँ पे क्या लिखना है, तो मैंने कहा कि बाहर अगर तुमने निकाल दिया तो यहाँ पे वन लिखो, तो फाइव डी डी टी वन को तुम ऐसे लिख सकते हो t to the power zero, है ना, anything to the power zero equal to one, that anything should not be equal to zero, तो t to the power zero equal to one होता है, हमें पता है। अब देखो फाइव इंटू ये जो जीरो है ये d d x of x to power n format में है, तो जीरो सामने आएगा, ज़ीरो सामने आने के बाद यहाँ पे कोई टर्म लिखने का ज़रूरत है ही नहीं। क्यों? क्योंकि anything into zero equal to zero. तो अल्टीमेटली देखो डिफरेंशिएशन ऑफ ए कांस्टेंट कितना हो रहा है, ज़ीरो। तो इसको याद रखना है कि डी डी एक्स, अगर यहाँ पे एक्स भी होता है ना और ए इक्वल टू ज़ीरो होगा कब, अगर ए एक कांस्टेंट है, if a is a constant. अब तुम कहोगे सर मैं d A by D T लिखूं तब, तब भी जीरो होगा। Differentiation of any constant with respect to time zero, अगर ये टाइम इंडिकेट कर रहा है तो। डिफरेंशिएशन ऑफ, अब तो मैं ऐसे ही कहूँगा टाइम डिस्प्लेसमेंट ऐसे ही कहूँगा, differentiation of a constant with respect to x या फिर डिस्प्लेसमेंट है ना, <clears throat> तो ये भी जीरो होगा। तुम अगर कहते हो कि sir differentiation of any constant with respect to z कर रहा हूँ तो तब भी जीरो होगा, मतलब differentiation of a constant is zero. कैसे हुआ, ऐसे दिखाया मैंने कैसे हुआ, ठीक है, क्लियर है। चलो अब तो मुझे ये बताओ कि differentiation of x with respect to x कितना होगा, differentiation of x with respect to x कितना होगा। अब तुम कहोगे sir d x by d x से काट दो, आंसर वन है। तो पहली बात तो आंसर वन ही है, बट ऐसे नहीं होता। कैसे होता है, डी डी एक्स ऑफ, देखो ये वाला फॉर्मूला से करना है, तो x के पावर कितना है यहाँ पे वन है, है ना, x के पावर वन है तो ये n सामने आएगा, तो यहाँ पे क्या लिखूंगा वन, फिर x टू दी पावर जो भी था n था, इससे वन माइनस करना है, तो x टू दी पावर यहाँ पे n नहीं वन था, इससे वन माइनस करना है, तो one x to the power zero, तो आंसर वन होता है, ठीक है। तो इसको मिटा देंगे, ये तो तुम्हें पता है यहाँ पे पावर वन होगा, तो d x by d x काट के वन नहीं होता, फॉर्मूला जो है ये वाला इससे करते हुए वन होता है, ठीक है। तो differentiation of a constant, differentiation of a constant is zero, d x by d x मतलब differentiation of x with respect to x, मैं कह रहा हूँ ना तुम लिख लो, differentiation of x with respect to x. अगर मेरे पास ऐसे होता d t by d t तो उसका भी आंसर वन ही होता। कैसे होता, जिस तरीके से ये वाला हुआ काट के नहीं हुआ, ठीक है। Differentiation of d p by d p ये भी वन होगा, ठीक है। Differentiation of d z by d z ये भी वन ही होगा, है ना। Differentiation of a constant equal to zero होता है। Differentiation of x with respect to x या फिर differentiation of s with respect to s, differentiation of a with respect to a, ठीक है। तो यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ मैंने डिफरेंशिएशन बताया, ठीक से देखो करो, बट मैं यहाँ पे एक प्रॉब्लम करने वाला हूँ।
तो इन चीज़ों को मुझे फिजिक्स में क्यों चाहिए, है ना? ये इंपॉर्टेंट है कि इन चीज़ों को मुझे फिजिक्स में क्यों चाहिए। तो देखो <clears throat> मेरे पास अगर ऐसा इंफॉर्मेशन गिवन है कि displacement of an object is varying with time, the displacement of an object is varying with time as t cube minus three t square plus six. तो कह रहा है कि displacement of an object is varying with time as this. ये क्या है? यह है x, ठीक है, is a function of time. इसका मीनिंग होता है x is a function of time, मतलब x bracket में t। तो इसको डिस्प्लेसमेंट कह रहे हैं इसको यहाँ पे, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट जो है टाइम के साथ ऐसे वेरी कर रहा है, तो x equal to t cube minus three t square plus six, ठीक है। तो तुम्हें कह रहा है कि what is the, what is the velocity of the object at t equal to seven second. देखो यहाँ पे पर्टिकुलर टाइम दे रहा है, सेवन सेकेंड कह रहा है, है ना। तो at t equal to seven second, तो सेवन सेकेंड जब हो गया तब मतलब कितना तुम्हारे पास वेलोसिटी था। तो ये तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के बारे में बात कर रहा है, तो हमें पता है कि वेलोसिटी क्या होगा, d x by d t होगा, ठीक है। वेलोसिटी क्या होगा, d x by d t होगा। अब देखो ये डी डी टी, तो तुम ये डी डी टी को ऐसे लिख रहे हो, डी डी टी को डी डी टी, मैंने कहा कि डिवाइडेड बाय नहीं पढ़ना है, तो d d t of x, d d t लिख दिया मैंने, एक्स का वैल्यू ये है तो इसको लिखना है t cube minus three t square plus six, ठीक है। अब देखो ये डी डी टी जो है इंडिविजुअली सबके साथ ऐड होता जाएगा, मतलब d d t of t cube. तुम ऐसे मत समझना कि मैं ये इंटू कर दूंगा कि t cube into d d t, ये गलत होता है। क्यों? क्योंकि डी डी टी यहाँ पे एक ऑपरेटर के हिसाब से काम करता है जो कि टी क्यूब के ऊपर ऑपरेट करेगा, फिर ये यहाँ पे जाएगा, ये डी डी टी एक ऑपरेटर के हिसाब से काम करेगा किसके ऊपर, थ्री टी स्क्वायर के ऊपर, फिर ये डी डी टी यहाँ पे जाएगा, ये ऑपरेट करेगा सिक्स के ऊपर, ठीक है। तो ये वाला चीज़ गलत होगा, नोट करना। तो d d t of t cube minus d d t, अब ऑपरेटर के हिसाब से काम कर रहा है, किसके ऊपर ऑपरेट करना है, थ्री टी स्क्वायर के ऊपर, प्लस साइन है दे रहा हूँ, डी डी टी किसके ऊपर ऑपरेट करना है, सिक्स के ऊपर। हमें पहले से ही पता है कि सिक्स एक कांस्टेंट होता है, तो differentiation of six with respect to time ये तो जीरो होगा, ये वाला टर्म कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, मतलब ये दोनों टर्म रहेगा। तो यहाँ पे हमें पता है कि एन और x to the power n minus one, तो ये टू हो जाएगा, है ना। देखो इसलिए मैंने पहले चार पांच प्रॉब्लम छोटा छोटा करके करवा दिया था तुम्हें, ताकि तुम्हें जब मैं फिजिक्स का प्रॉब्लम करूं तब कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो थ्री आया, फिर t to the three minus one, तो ये हुआ, फिर माइनस साइन है माइनस, तुम्हें पता ही है कांस्टेंट बाहर निकलेगा तो थ्री बाहर निकल गया, ये कांस्टेंट बाहर निकल गया, तो तुम्हारे पास रहता है d d t of t square, है ना। देखो ये वाला स्टेप मैं अभी कर रहा हूँ कि अभी तुम सीख रहे हो इसलिए, बाद में ये वाला स्टेप तुम भी नहीं करने वाले हो, तुम भी शॉर्टकट में करोगे, तुम भी सिक्स लिख दोगे। तो यहाँ पे हो रहा है थ्री टी स्क्वायर माइनस यहाँ पे हो रहा है <coughs> थ्री, ये टू सामने आएगा और t to the power two minus one, तुम फॉर्मूला देखो, देख देख के करो, खुद कर सकते हो। तो यहाँ पे वन हो जाएगा, टी हो जाएगा सिर्फ। कैसे लिखा, थ्री तो थ्री था, ये एन है तो सामने आया, फिर t to the power n minus one, two minus one मतलब यहाँ पे वन होगा, तो ultimately three t square minus sixty हो रहा है, तो three t square minus sixty हो रहा है, ठीक है। क्या ये आंसर है? तो ये आंसर नहीं है। ये क्या निकाला तुमने, ये इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी निकाला, बट तुम, तुम्हें क्या कहा कि t equal to seven, seven second में, सेवन सेकेंड में तुम्हें वेलोसिटी निकालना है। तो तुम तो पॉज करके लिख सकते हो, मैं रब कर देता हूँ। तो सेवन सेकेंड में तुम्हें वेलोसिटी निकालना है, तो देखो now velocity at t equal to seven second, तो वेलोसिटी सेवन सेकेंड में कितना हो रहा है, थ्री इंटू टी स्क्वायर के जगह पे क्या लिखना है, सेवन स्क्वायर माइनस सिक्सटी, तो ये फोर्टी नाइन हो गया, forty nine into three minus ये सेवन लिख दो फोर्टी टू, है ना, कर दो इसको। शॉर्टकट में मैं ऐसे कर सकता था कि सेवन कॉमन ले लेके, है ना, सेवन अगर मैं कॉमन ले लेता ना तो इजी हो जाता है, तो ये ट्वेंटी वन हो जाता, ये सिक्स हो जाता, सेवन इंटू कैसे भी करो यार आंसर तो आएगा ही, ये फिफ्टीन हो जाएगा, है ना। ये मैथमेटिक्स है, खुद से कर दो, ये आंसर होगा। कैसे भी करो इसको, कैसे भी करो, डायरेक्ट एड इंटू करके करो या फिर मेरे तरह करो, कैसे भी करो, बट इतना मीटर पर सेकंड। तो देखो अगर मुझे टी, अगर ये गिवन नहीं होता तो ये आंसर था, तब ये आंसर था, ठीक है। अब ये गिवन है ना, तो आंसर तुम्हारे पास ये आया, ठीक है। तो अगर तुम ये समझते हो ना तो और एक प्रॉब्लम तुम करो।
तो यह है डिस्प्लेसमेंट टाइम और ये t equal to two second ये तुम्हारा होमवर्क है, इसको तुम्हें करना है, ठीक है। तो इसको तुम्हें करना है, इतना करो और जो मैंने बताया ना यहाँ पे वो समझने की कोशिश करो, तो आगे जाके हम इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन डायरेक्ट बता देंगे कि देखो एवरेज जो एक्सेलरेशन होता है, एवरेज जो एक्सेलरेशन होता है वो v two minus v one by t two minus T one ये होता है। अब तुम खुद से बताओ अगर इंस्टेंटेनियस लिखना है तो क्या करना पड़ेगा। तुम समझ चुके हो कि तुम्हारे पास जो ये है इसको मतलब del v by del t है, है ना, del v by del t है, तो इसको डेल्टा टी को तुम टेंस टू जीरो लिखोगे और डेल एक्स, सॉरी यहाँ पर डेल एक्स नहीं होगा, del v by del t होता है, तो इस चीज़ को हम क्या लिख देंगे, d v by d t. तो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन जो होगा d v by d t होगा। तो ये देखो शॉर्टकट में मैंने बता दिया क्योंकि मैंने एवरेज वेलोसिटी से इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी कैसे लाना है वो तुम्हें बता दिया। तो ये भी चीज़ भी तुम्हारे पास होमवर्क होगा, थोड़ा सा रीड कर लो किताब से, अगर समझ नहीं आ, आ रहा है ना तो बताना मुझे कमेंट बॉक्स में, फिर मैं इसको फिर से करूँगा। बट मुझे लगता है कि अब ज़रूरी नहीं है इसको फिर से करने का, क्योंकि मैंने सारा चीज़ तुम्हें बता दिया, सारा कॉन्सेप्ट बता दिया, ग्राफ ग्राफिकली मैंने दिखाया कि कैसे तुम टाइम इंटरवल को छोटा करते जाओगे, जितना टाइम इंटरवल छोटा होगा डिस्टेंस कवर भी बहुत छोटा हो जाएगा। फिर मैंने ऐसे भी बताया था कि तुम्हारे पास ए पॉइंट और बी पॉइंट है, है ना, और यहाँ पे टोटल जर्नी का जो टाइम है वो थर्टी मिनट है। उस टाइम इंटरवल को घटाते घटाते अगर मैं एक सेकंड तक आ गया तो बहुत ज़्यादा, मतलब इतना डिस्टेंस तुम कवर कर नहीं पाओगे। मतलब ये एक तरीका होता है कि एवरेज से शिफ्ट होके इंस्टेंटेनियस में आना। कैसे आना है कि लिमिट पुट करना है, किसमें, डेल्टा टी पे, इसमें लिमिट पुट करना है। इसको क्या करना है, टेंस टू जीरो, करीब करीब जीरो करना है, तब क्या हो जाएगा, बहुत छोटा सा डिस्टेंस कवर कर लोगे, समझ रहे हो ना। तो तब डिस्टेंस की बात कर रहा हूँ क्योंकि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी में मैंने बताया। तो तब क्या होगा, तब हम ये कह सकते हैं कि एक बहुत लंबा जो डिस्टेंस है उसको हम इंस्टेंटेनियस जानने के लिए बहुत छोटा-छोटा पार्ट्स में डिफरेंशिएट कर सकते हैं। तो यहाँ से ही पता चल रहा है कि डिफरेंशिएशन मैथमेटिक्स का एक टूल यूज करना है जिसका नाम होता है डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन हम ऐसे लिखे थे v को कि d x by d t, मैं ये, मैंने ये कहा कि ये वाला डिस्टेंस बहुत छोटा हो जाएगा क्योंकि ये वाला टाइम इंटरवल तुम बहुत छोटा ले रहे हो, तो small displacement by small time interval, ठीक है ना। तो यही कॉन्सेप्ट था, मेन थिंग था, बट मैंने बहुत कुछ बताया, शायद पता नहीं तुम कंफ्यूज हो रहे हो कि नहीं हो रहे हो। अगर कंफ्यूज हो रहे हो ना तो कमेंट बॉक्स में बताओ, फिर मैं इसको एक्सप्लेन कर दूंगा। अगर कंफ्यूजन नहीं है तो इसका एक्सप्लेनेशन नहीं ज़रूरी है, मैं नेक्स्ट टाइम इसको डायरेक्ट करूँगा, डायरेक्ट इसको लिखूंगा, ठीक है। इससे डायरेक्ट लिख के प्रॉब्लम कर लेंगे। तो ये वाला प्रॉब्लम तुम कर लेना। और जाते जाते एक चीज़ और बता देता हूँ, तुम देखो एक्सेलरेशन का तो तुम खुद से पढ़ लोगे, जैसे मैंने इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी बताया ना, उसी तरीके से मैंने यहाँ पे शॉर्टकट में लिख दिया कि इंस्टेंटेनियस Acceleration क्या होने वाला है। बट एक फॉर्मूला मैं और लिखना चाहता हूँ, a equal to d v by d t होता है, है ना। तो यहाँ पे एक चीज़ हम ऐसे कर सकते हैं, d v by d t into one लिख सकते हैं, है ना। तो d v by d t इसके जगह पे मैं d x by d x लिख सकता हूँ। ये तुम्हें पता है कि d x by d x काट के वन नहीं होता, फॉर्मूला के हिसाब से वन होता है, वो मैंने दिखा, दिखाया हुआ है, है ना। अब लिखने की वजह से हुआ क्या, देखो ए इसका नेक्स्ट है, ये d v by d x में यहाँ पे लिखता हूँ d v by d x, और बचा क्या, d x by d t. अब देखो d x by d t क्या होता है, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी होता है, है ना। तो इसके जगह पे मैं v लिख सकता हूँ और साथ में ये d v by d x. तो एक फॉर्मूला तुम्हारे पास ये भी है, a equal to v d v by d x. तो इस फॉर्मूले से नेक्स्ट टाइम हम प्रॉब्लम करेंगे। एक काम करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में अगर तुम समझ गए हो ना सारा जो मैं बताना चाहता हूँ, मेन थीम ये था कि बहुत लेंदी अगर जर्नी है उसमें टाइम इंटरवल रिड्यूस कर दो तो तुम्हारा कॉरस्पॉन्डिंग डिस्प्लेसमेंट भी रिड्यूस हो जाएगा। या फिर Acceleration के टाइम में बात करो तो टाइम इंटरवल रिड्यूस कर दो तो तुम्हारा वेलोसिटी भी बहुत नज़दीक नज़दीक वाला वेलोसिटी आ जाएगा। चेंजेस जो होगा, चेंज इन वेलोसिटी जो होगा बहुत कम होगा। समझ रहे हो ना। एक बहुत लेंदी जर्नी तुमने कवर किया है, इस पॉइंट पे वेलोसिटी टू मीटर पर सेकंड था, इस पॉइंट पे वेलोसिटी टेन मीटर पर सेकंड है, बट इन दोनों ट्रांजिशन पीरियड में वेलोसिटी बहुत इक्वल होगा, करीबन करीब करीब सेम होगा, स्मॉल चेंज इन वेलोसिटीज होगा। यहाँ पे टू था, यहाँ पे टेन था, तो डिफरेंस बहुत ज़्यादा था, है ना। बट बहुत माइन्यूट इंस्टेंट में, फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड में बहुत ज़्यादा चेंजेस वेलोसिटी में नहीं आएगा, स्मॉल चेंज इन वेलोसिटी होगा, वो Acceleration के लिए होगा, है ना। तो तुम तो ये पढ़ लोगे वैसे, a equal to d by d t कैसे होता है पढ़ के मुझे बताओगे। बट नेक्स्ट हम ये करेंगे कि इन, इन टॉपिक से, बेसिकली इन टॉपिक से एंट्रेंस में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है, तो नेक्स्ट वीडियो मतलब मैं कुछ प्रॉब्लम्स ले लूँगा, दस बारह प्रॉब्लम प्रीवियस ईयर से, और वो प्रॉब्लम डायरेक्ट उठा के मैं यहाँ पे सॉल्व करूँगा, ठीक है। मैं एक पेज में लिख के लेके आ जाऊँगा सारा क्वेश्चंस एंट्रेंस वाले, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करेंगे on the base of instantaneous velocity, instantaneous acceleration, ठीक है। तो और क्लियर होगा। और जैसे मैंने बताया ना आज, वो तुम बताओ मुझे कमेंट में कि क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है। पूरा वीडियो देखना, काट के देखोगे तो शायद ठीक से समझ नहीं आएगा, मुझे लगता है, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।